नमस्कार आप देख रहे हैं बिंगूस और मैं हुप्रिया सा हूँ अई नज़िद आते आज के सुर्खियों पर जमशेदपूर के कासीडी के घर में चर्च बना कर चल रहा था धरम परिवर्टन का कार्ड वेप ने किया जम कर हंगा जमशेदपूर के विष्टिपूर स्थित के तांचली बार में लॉक्ड़न को लंगन करते हुए धराई लोग और जमशेदपूर के होटल इबं रेस्टोर्ट असोशेशन के सदस्थ ने पुर्विधायक सर्युराय से लगाई हुए आप खबरे विस्तार से जमशेदपूर के साचिथान अंतरगत पासिदी लाइन नमबर पांच में इसाई समुदायक और प्रेयर किया जाद हो था जमशेदपूर के साचिथान अंतरगत लाइन नमबर पांच सिर्थ एक घर में धर्म परिवर्तन का काम चल रहा था इसकी सूशना पर विश्वे हिंदू परिशत के कारेकरता मौके पर पहुँचे कारेकरता जब ललिक मौहंदास की घर पहुँचे तो पाया की घर के कमरे में एक छोटा चर्च बनाया गया है जहां 30-40 की संख्या में महीला एवं बच्चे मौजूग थे मौके पर एक पादरी मादू नायक भी थे सभी को देखकर वेहब के कारेकरताओं ने हंगामा शुरू कर दिया इधर सूचनपाकर सांक्ची कुलीस भी मौके पर पहुँची और पादरी को पकड़ कर थानले गई इधर वेहब कारेकरताओं ने जम कर हंगामा किया मौके पर मौजूद सभी महिल आओं और बच्चों को उनके घर भेज दिया स्थानिय लोगों के अनुसा ललित महंदास के घर पर काफी दिनों से धर्म परिवर्तन का काम चलता आ रहा है यहां काफी संख्या में गरीब तपके लोग आते हैं जिन्हें लालज देकर धर्म परिवर्तन कराया जाता है इधर ललित महंदास ने बताया कि घर पर पादरी को बुला कर बाइबल पढ़ा जाता है लोगों के बीच प्रातना की जाती है या पिछले 20-25 सालों से चलता आ रहा है फिलाल पुलिस मामडे की जांच कर रही है इसाई लोग का प्रेर होता है संदे सर्विस होता है तो हम लोग प्रातना के लिए वहां पर इकता हुए थे प्रातना लगबग खतम हो रहा था उस समय लगबग 100 से उपर लोग आ गए और वो लोग चिलाने लगए कि आप लोग धरम परिवत्न करा रहा है जबकि हम लोग प्रेर के लिए बैग रहे थे उसके बाद में वोग बहुत बुस्ता हो गए और ऐसे वो रियक्शन के जिससे हम लोग डर के मैं 100 नमबर डायल किया पुलिश को कॉल किया उसके बाद में पुलिश में आया और मेरे को यहां थाना सक्ची थाना में हम लोग को बदाया गया कि यदि आप चर्च करते तो चर्च में आप किजिए किसी का धर में दूसरों पुलाइए मार बुला तो मैंने बुले सार हम किसी को भुलाएं नहीं है यदि कोई आगया तो हम कैसे उसको मना कर घो कि में यदि मंदीर जाओं तो मेरे को कोई माना नहीं कर सके लिकिन सादधाना में बोला गया एसे जो दूबरा मत किजिए अप एक लिख के दीजे सब्सक्राइब नियुक्त करने के चब्सक्राइब करने के जहां पहुत सालों से भी अब लोग थाना में थाना प्रवारी क्या बोलें एस प्रपरवार यह बोले कि दूसरा दोरम को लोगों को बुलाइए माठ आप अपने प्राफन कर सांगे थे हैं अक्ट्व तो यह बहुत साल का मामला है बघल में विजै गुपता में घर का प्रपर्टिका चलते दिव वाल जो द्योनों का सटा हुआ है उसका पानी चूता है उसके कारण वह आज सुबह में अपने आखों से देखा चैर्जब सुरह के किसी को और दो तिन वर हमारा थाना में एक केस किया था वो बोला कि यह लोग हम लोगों मार रहा है मार पिट कर रहा है तब हम फाना आए थे कि उसके नहीं कंप्लेंगा थाना में किसी का कहुंवां मेरेको कुई मार पिट नहीं क्या है कोई मार पिट नहीं क्या चैर्फ कि कोई मेरे को थुआ ने मार्विक नहीं परिशे दिए मेरा नाम मधुनाई पास्ट मधुनाई चर्चप फास्ट बहुंद का सकते हैं हम क्या बोले सहर का महौल भी बिगड़ सकता है इस पर प्रिशासक को विशेज ध्यान देना चाहिए उअनि मेरा या पैसा का पता नहीं चला है इन लोगने वह आज अच्छा पैसा देने का हम लोगों को भाचित किया गया था और लगभग सालबर चहुआ जा रहा है उनके पड़ोसियों ने बताया प्चाहिए कि छह महीने से से कुछ सब्सक्राइब करेंगे और प्रभारी अपने उपर देखें जो नया संगत हो किया जाए क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे जन्दन चौब महानगार स्वाहमंत्री विश्व हिंदु परश्ण को लोग क्या रहे हैं यहां क्या आद्म कर रहे हैं जो है क्या हो अब क्या देखें आपको क्या थे शुन है जब शेट्बूर के पिस्ट्रपुर स्विट के ताजनी बार में लॉगण को लंगन करते हैं धरायो इस पर प्रशाशन करेगी सिर्थ राज जबर में रात आट बजे के बाद दुकानों को बंद करने के आदेश के बाद शहर में भी दुकाने बंद हो जा रही हैं पर कुछ दुकानदार ऐसे भी हैं जो कि लॉगड़ॉन को लंगन करते हुए नियम के अंदेखी करते नजर आ रहे हैं शनिवार को CTSP शुभास चंद्रेजाट और A.D.M. Law & Order के नेतरित वाली टीम ने राट बजे के बाद बिस्टिपूर बाजार में च्छापे मारी की इस दौरान JNAC के विशेश पदाधिकारी प्रिश्ण कुमार और सिटी मैनेजर रवी भारती भी मुझूद रहें टीम ने बिस्टिपूर बाजार में च्छापे मारी के दौरान टीम गितान जिली बार के पीछे से गुसी टीम और पुलिस को देखते ही बार में हड़कम पज़ गया पुलिस दर्वाजा ठोकती रही पर काफी देर तक किसीन दर्वाजा नहीं खोला थोड़ी देर बाद दर्वाजा खुला तो टीम ने पाया कि बार में कुरोना के नियमों की अंदेखी कर आठ बजे के बाद भी शराब का सेवन करवाया जा रहा था टीम ने ततकाल बार को सील करने का अदेश दे दिया यहां से टीम बिस्टिपूर के खाव गली में कई जहां कुछ ठेले वाले बंद रख करते दिखें सभी को हिदायत दी गई कि रात आट बजे तक दुकान बंद कर दी जाए नहीं तो दुकान पर तालिस घंटे के लिए सील कर दिया कोरोना का गाइडलान निकला है राजसरकार के दुवारा कि आठ बजे साम से ले करके सुबच के बजे तक सभी दुकानों को बंद रखना है लगतार चेताउनी और हम लोग समझाने के बावजुद भी कई दुकांदार नहीं समझ रहे हैं इसी संदर्व में आज बिश्क्वपूर में एक अवय धुरूप से बसे बार रेस्टोरेंट को सील कर दिया गया है जहां पर लगभग 10 से 15 लोगों को साड़े आठ बजे सराब पिलाने का काम किया जा रहा था तो वैसे दुकान को हम लोग आज सील किये हैं और आगे भी अगर इस तरह के कोई दुकांदार नहीं समझेंगे तो उनको भी सील कर दिया जागा सर क्या आप चो कोई बते नहीं भी किया है नए ऐसा कुछ नहीं है वहसबाजी कर रहा था तो उसको हम लोग बेठाना में ले गया है और उसको जो भी सुसंगत धारा है आप दा परवंधन अदिमियम के तहर उसके तरह उसको करवाई तो इसके उपर कोई सरकारी कार में ब अधर प्रें परसे जैसे हम लोग पहुंचें तो अंदर से गेट बंद कर दिया और पहले गेट बंद कुला करके वह बहुत तरह लोगों को दरूपिरा रहा था जो भाग गया लोगों कि अगर लाइसन्स नहीं है तो उसको हम लोग फिर करवाई करेंगे तो इसको भी देख रहें करवाई करेंगे जमशेद्पुर के होटेल इबम रेस्टरांट एसोसियेशन के सर्गत से आज जमशेद्पुर के पुर्फ रिधायर से रिवराई से मलकात कर अपने गुहार लगाई जहां फिन सर्कार पर जारी कोरोना गाइट लाइन में रात आट बजे होटेल बंद करने का निर्देश है लेकिन उनका कहना है कि आट बजे से ही उनका वेफसेश शुल होता है सर्कार से उन्होंने मांग की कि उनका समय रात दस तक उनको छूट दी जाए ताकि वो अपना कारोबार चला सके ताकि उनके साथ जुड़े और भी लोगों का घर चल सके विधायक सेरी उराय ने उनका ग्यापन राज्ये के मुख्य सचीव को प्रेशित कर दिया और उनकी मांग पर ध्यान देने का आगरे भी किया क्योंकि यह मामला सिर्जमशेदपुर का ही नहीं पूरे राज्ये का है हम लोग वोटल और रेश्टोन डेस्टों की तरफ से लास्ट यर भी साथ मेना बीज दिन तक लॉकडाउन की मार हम झेले और काफी नुकसान से भरे वाले दिन हमने देखे इस बार फिर से सारे नियम कानून के साथ हम अपना व्यापार शुरू कर रहे हैं और हमारी मांग यही थी और ही रिक्वेस्ट करने आये थे सर को कि जो आट बजे तक का समय है हमें दो धाई गंटे का और वक्त मिल जाए तो हम कम से गए अपने जो खर्चे हैं वो निवारन कर सके हमारा स्टाफ सैलरी है रेंटल्स है भीज़ली खर्चे है वो कम से कम हमारा निकल सके को हमारा बिजनस ही आट बजे के बाद शुरू होता है आट से दस का जो दो घंटे का टाइम है एक्टी परसंट बिजनस जमशेथपूर के जितने भी फूट आउटलेट्स हैं रेस्टोरेंट्स हैं सबका वो कंट्रिबिशन एक्टी परसंट से आता है तो सर के पास हम लोग यह आश्वासन से आए हैं कि हमारी जो रिक्वेस्ट है वो चीफ सेक्रेटरी महोदे और सीयम स के बाद ही खुलते हैं इनका बिजनस उसके बाद ही होता है तो सरकार जितने प्रतिबंध लगा रही है कि हमारी जितनी चमता है उससे आधी संख्या में लोग बैठेंगे छे फिट की दूरी दो लोगों के बीच में रहेगी इस सब को मानते हुए यह चाहते हैं कि इनको क हमसे कम दस बजे तक साड़े दस बजे तक अपना रेस्टना चलाने की अनुमती मिले हैं और इनकी बात वाजिब है इसलिए मैंने राजी के मुख सचीव से बात किया और बताया कि हमारे हैं आ रहे हैं इनका ये तर्क है तो उन्होंने ये कहा कि आप एक इनका पीटीसन भ दिमित है बलकि इस राज्य में जहां भी बड़े सहर हैं जहां रेस्टरेंट हैं उन सबों के लिए ये कठिनाई का सबब है इसलिए मेरा आगरा होगा कि जो परतिबंद सरकार लगा रही है कोरोना के गाइड लाइन्स के उससाथ उसका पालन कराते हुए इन से इनको अप 11 अप्रेल 2021 को नूरी मरकस जमशेठपूर में एक पत्रकार समेलन का योज़ग किया गया जिसमें कई प्रमुख वक्ताओं ने भारत सरकार से महन नर्सिंग आनन पर कानून सम्मत करवाई करके गिरबतार का मांग किया इस मौके पर नूरी मरकस के प्रबंदक मौलाना बु सुनत हुआ जमात के केंद्रिये महा सचीफ मुक्ति गुल्पाम मिजबाही ने इस घटना पर निंदप्रगट करते हुए कहा असमीनानंद सरस्वती देश की लोगतंतर में खत्रा है मौलाना कारी मुझताक ने कहा उनर सिंग आनंद मानव नहीं दानव है और इसके दमनकारी वक्ताओने पुरे देश के अलपसंक्यक आक्रोशित हैं और इस आक्रोशपन को शांत करने की जिम्यदारी उत्तरप्रदेश सरकार और केंद्र सरकार की है अन्यताल संक्यक समुदाय सरक पर उत्रेगा इस मौके पर फ्रंड के केंद्रिये महसचीव बावर खान ने कहा महनपनर सिंग आनंद सरस्वती को खुली छूप देने वाली उत्तरप्रदेश की योगी सरकार एक बड़े हाथ से क्वा मंतरिक कर रही है क्योंकि जिस समुदाय के धर्मगुरू के प्रतियापत जनिक शब्द का प्रयोग हुआ है उसके लिए इसलाम मजभब के मानने वाले मर्मिटने को तयार है बावर खान ने कहा उत्तरप्रदेश सरकार मुसल्मानों के आक्रोश भावनाओ को कदर करते हुए महलत नर्सिंग आनंद सरस्वती को आप बिलम गिरफतारी करे आज जो लोग गिरफतार के मांग को लेकर सड़क पर उतर रहे हैं उन पर ही जिलप्रशाशन कारवाई कर र समय रहते जिलप्रशाशन बिना शर्त मुकदमा को वापस ले इस अफसर पर मरकस वैजूल उलम के मदर्सा के केंद्रिये महासची बिलान नासिव ने कहा कि भारत भी शहीदों के सपने को तोड़ने का प्रयास किया जा रहा है और इसके पीछे एक बड़ी साजीश है जो क और इसी उतरपदे ही सरकार का साहिब राक्त है जिसका उधारन है कि आया दिन इस तरह के आवाज उतरपदे शेही शुरू होती है इस मौके पर मॉलाना, मत्युला, हबीबी, मुफ्ती, सपाहट, मिजबाही मुफ्ती, अबू हरेरा, मिजबाही हाजी, मुकतार, साफी, प सावेद अली और अभियंता बिलाल नासिर के अलावा अन्ने कई लोग उपस्थित हैं। आज के ये कारीकरम तो मेसेंजर ओफ पीस के नाम से मूरी मरकद जवाहर नगर जम्शेदपूर के बेहनर तले हो रहा है। मैं मूरी मरकद का डिरेक्टर हूं मुहम्मद बुर्हानु लोगदा मस्वाहि आज के ये कारीकरम का मकसद ये है कि अभी जो फिदा आलूदा हो चुकी है एक पंडित जगाजियाबाद का जिसने हमारे प्रॉफिट पगंबर आजम धिनाब मुहम्मद रसुलिल्ह सल लल्ला अभी जिसने हो ताला अलियुसलमा की शान में बहुत ही घिनावने अंदाज में गुस्ताखी किये जिसको मुसल्मान कतई वरदाश नहीं कर सकता है नभी पाक सल्वाद की आजमत और नामूस के खातर है अब तक मुसल्मान ने कोई ऐसा कदम नहीं उठाया है जिसकी मुसल्मान हिंदुस्तान के कानून पर वरूसा रखता है और अपने कानून का इहतराम करता है चुछी यह सेकुलर मुल्क है और सबका यहां बराबर का हक है सबको जीने का हक है सबको अपने मजभग की आजादी हासिल है लेकिन किसी भी मजभग का कोई भी शक्स अपने ध अपील और मतालबा करते हैं कि नर्सिंगा नंद को फोरी तोर पर गिरफतार किया जाए 12 रोज हो गए अफसोसनाक बात यह है कि अब तक कोई गिरफतारी भी नहीं होई ना उसके खिलाब कोई कारवाई की गई है हम हकुमत से मतालबा करते हैं इस बात का भी कि उसे गिरफतार किया जाए और दूसरा यह कि इसके तालुख से सख्ट कानून मनाया जाए कि किसी भी मख़ग के धरम गुरू के तालुख से कभी भी कोई गाली गलोज करें या आपमान जलक शब्द कहें तो उस पर फौरी तोर पर कारवाई हो यह हमारी अज़े नूरी मरकज के दौरा मेसेंजर ऑफिस और्गनाइस किया गया था जिसके डिरेक्टन हो बुरान उल्होदा साहब समसाथ कादरी साहब बिलाल नासित साहब और उन्जी पूरी टीम है और मैं भी इनका समर्थत हुए और आल इंडिया माइनर्टी फ़रंट का क्या रिमा सथी है यह विशाय जो काफी गंभीर विशाय है इसलाम मज़द के खिलाब और हमारे नभी किसान में जो महन नरसिंगा नंद सरस्वती ने आपती जनक सब्द का परियोग किया है उसको लेकर के लगातार पुरे हिंदुस्तान में अंदोलन हो रहा है और हम मुसल्मानों की यह मांग है केंदर सरकार से कि उसको जल से जल ग नामोस है और हर दिन यह महन नरसिंगा नंद सरस्वती हर दिन ट्विट कर रहा है और एक चैलेंज दे रहा है वो चैलेंज किसको दे रहा है मुसल्मानों को दे रहा है या हिंदुस्तान की हुकुमत को दे रहा है यह हिंदुस्तान की हुकुमत उसे अजादी के साथ छोड है और हम लोगों ने इसे काफी गंबीरता से लिया है उसका ही ये कारण है कि हम अब हर महले पर हर जगा पे अपना पॉकेट मिटिंग करेंगे और हम यह हुकुमत हिंद को यह बताना चाहेंगे कि मुसल्मान उस वक्त तक सांथ से नहीं बैटेगा जब तक ये कमबा खत जो महंद है इसकी गिरफतारी नहीं हो जाती है गिरफतारी के बदले आज उसे अजादी के साथ छोड़ दिया गया है और हिंदुस्तान के माहौल खराब करने के लिए जो एक सड्यंत्र रचा जा रहा है उससे भी हम तमाम मुसल्मान वाकिफ है और हम आपके चैनल के माध्यम से केंद्र सरकार से गिर्यम मंत्री से यह मा अज जब शेट्वर के पशंची कित्सा पदादिकारी मालिध पलिक ने दर्मा वंचेत्र के तमाम वंचेत्र पदादिकारी वंपार ऑवंवं करने उप को जंगल के जावरों में बिमारी होने पर कैसे बेहुश्का की दवा देनी का परिक्सन दिया जाता है उसका सभी को दर्मा जंगल में हाती, हीरन, बाग, बालू, सुर, आदी जानवर है। वन छेत्र पदाधिकारी ने बताया कि जंगल में रह रहे जानवरों को बिमार हो जाने पर दवा नहीं दे पा रहे थे। आज कर प्रसिक्षन में जानवरों को दवा दे पाऊंगा। जंग शेत्पुर के परशू चिकेट सपदाधिकारी मानिक पालिक ने कहा कि बड़ी जानवरों को कैसे बेहुशी स्वई दिया जाता है, इसका प्रसिक्षन दिया गया। इनको इनका बेसिक टेक्नोलोजी क्या है, क्या क्या इसमें सुरक्षा का है चीज और कैसे अप्रोच करना है, यही हम लोग आज बेसिक इनको बता रहे हैं। जब यह लोग फड़ा से और सीख जाएंगे, और प्रैक्टिस कर लेंगे, इनको हम इसका आगे का जो स्टेज होता है, विद मेडिसीन, जो ट्रेंकुलाइजिंग मेडिसीन एक्चुल जो दवाई होता है, उसको लेके भी हम लोग एक ट्रेनिंग करेंगे। मैं डॉक्टर मानिक पालित, डेप्टी डारेक्टर, वह वेटनरी डॉक्टर, टाटा स्टील जोलोजिकल पार्क से में। मैं उसका कैसे ईलाज करेंगे हम, चैकि उसके पाहे जार नहीं सकते हैं, उसको वाटर होल ऑड पास, चाहा sini मंचान के दौआरा, उनके उनके सरीर में दवाए क्रौवेस करने का किस तरह से हम कर सकते हैं। क कि द्र दौरola लोगों को सारे श्रफ को ठेडिकат था कि किसी भी जानुवर्श का अगर वाय ले संचुरी में हमारा होता है एक से सारे इस्टाफ को जनकारी होना चाहिए कि उसका है की से कर सकते हैं रान необходимо में जब नौकरी करते हैं तो हमारा पहला उतरदाइत है कि हम उनकी शेहत का चाहें उनकी बीमारी का इलाज समुची धंग से कर पाएं अगर हम उसके जीवन को बचाने में सफल होते हैं यह हमारा उदेश से है सरे इस्टाप का इसलिए आज यह ट्रेनिंग मस्ट है दिया जा जमशेदपूर के कासिडी के घर में चर्च बना कर चल रहा था धरम परिवर्दन का कार भीव ने किया जमकर हंगा जमशेदपूर के विस्टिपूर स्थित के तांजरी बार में लॉक्टाण को लंगन करते हुए धराई लोग और जमशेदपूर के होटल इबं रेस्टोर असोशेशन के सदस्वें पुर्विधायक सर्यूराय से लगाई हुए फिल्हाल के लिए बस इतना ही अब मितने हैं लेको में जुनियो सीपरेटीन को देजिए इजाज़त नमस्कार